धोबी का गधा की कहानी, धोबी का गधा स्टोरी, इन हिंदी किसी एक गाउं में एक धोबी अपने गधे के साथ रहता था। वह रोज सुबह अपने गधे के साथ लोगूं के घरों से गंदे कपड़े लाता और उन्हें धोकर वापस दे आता। यही उसका, दिन भर का काम था और इसी से उसकी रोजी रोटी चलती थी। गधा कई सालों से धोबी के साथ काम कर रहा था और समय के साथ साथ अब वह बूढ़ा हो गया था। बढ़ती उम्र ने उसे कमजोर बना दिया था, जिस वजह से वह ज्यादा कपड़ों का वजन नहीं उठा पाता था। एक दोपहर धोबी अपने गधे के साथ कपड़े धोने धोबी घाट जा रहा था। धूब तेज थी और गर्मी की वजह से दोनों की हालत खराब हो रही थी। गर्मी के साथ साथ कपड़ों के अधिक वजन के कारण गधे को चलने। मैं परिशानी हो रही थी वो दोनों घाट की तरफ जाही रहे थे कि अचानक गधे का पैर लड़ खड़ाया और वह एक गहरे गढ़े में गिर गया अपने गढ़े को गढ़े में गिरा देख धोबी घबरा गया और उसे बाहर निकालने के लिए जतन करने लगा बूढ़ा और कमजोर होने के बावजूद गधे ने गढ़े से बाहर निकलने में अपनी सारी ताकत लगा दी लेकिन गढ़ा और धोबी दोनों नाकाम्याब रहे धोबी को इतनी मेहंत करते देख कुछ गाव वाले उसकी मदद के लिए पहुँच गए लेकिन कोई भी उसे गढ़े से बाहर नहीं निकाल पाया तब गढ़ा वालों ने धोबी से कहा कि गधा अब बूरा हो गया है इसलिए समझदारी इसी में है कि गढ़े में मिट्टी डाल कर उसे यहीं दफना दिया जाए थोड़ा मना करने के बाद धोबी भी इस बाद के लिए राजी हो गया गाव वालों ने फावडे की मदद से गढ़े में मिट्टी डालना शुरू कर दिया जैसे ही गधे को समझ आया कि उसके साथ क्या हो रहा है तो वह बहुत दुखी हुआ और उसकी आँखों से आसू निकलने लगे गधा कुछ देर चिलाया लेकिन कुछ देर बाद वह चुप हो गया अचानक धोबी ने देखा कि गधा एक विचित्र हरकत कर रहा है जैसे ही गाव वाले उस पर मिट्टी डालते वह अपने शरीर से मिट्टी को नीचे गढ़े में गिरा देता और उस मिट्टी के उपर चड़ जाता ऐसा लगातार करते रहने से गधे में मिट्टी भरती रही और गधा उस पर चड़ते हुए उपर आ गया अपने गधे की इस चतुराई को देखकर धोबी की आँखों में खुशी के आसु आ गए और उसने कहानी से सीख बच्चों धोबी का गधा कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मुश्किल से मुश्किल परिस्थिती में भी आप अपनी बुद्धी का प्रयोक कर कठिनाईयों को पार कर सकते हैं